जैहिन नमस्कार साथियों मैं हूँ तरुना राठोड और आप देख रहे हैं तरुना डिफेंस अकैडमी का यूट्यूब चैनल तो आर्मी की तयारी करने वाले जितने भी हमारे साथ हैं चाहिए वो किसी भी पोस्ट के लिए तयारी कर रहे हूं आपकी लिए यहां पर इंक्लूड करती हूं जो पीछे की एक्जाम्स में आ चुके हैं और आगे आने वाली एक्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट रहते हैं तो यहां पर हम हमारा टेस्ट लगाने जा रहे हैं दो टेस्ट पहले लगा चुके हैं और यह है हमारा टेस्ट नमबर 3 यहां पर तो सम एला कुश्चन है यूएस सैनिकों ने किस पाकिस्तानी शहर में ओसामा बिन लादेन को मार गिराया था और आपके सामने हैं रावलपिंडी पेशावर एबदाबाद या लाहूर तो यहां पर आपको पता है यूएस के जो सैनिक हैं उनका एक प्लान जो है पूरा प्रोपर ह हुआ था और जो ओसामा बिन लादेन जो आतंक वाधि था उसको पाकिस्तान में उन्होंने मार गिराया था शोरप को बताना है यह उप्शन्स आपके सामने हैं सारे बता दीजिए तो तीन नंबर जो और रप्शन है कि प्राइदाबाद में इसको मार गिराया था उसामा बिल्लादेन को तीन उप्षन सयोगा थर्ड नेक्स्ट क्यूस्ट पर चलते हैं प्राइदीप ये भारत का अंतिम दक्षणी बिंदू कर्ण्या कुमारी पढ़ता है कर्ण्या कुमारी कहां पर स्थीत है ये आपको बताना हैं तो करक रेखा के उत्तर में भूमध्य रेखा के दक्षण में मकर रेखा के दक्षण में या भूमध्य रेखा के उत्तर में तो यहां पर आपको पता होना चाहिए नक्षा जो है भारत का दिमार्त में एकदम फिट होना चाहिए समीर सर ने करवाया हुआ है भारत का प पढ़ता है नेक्स्ट कुष्चन गुजरात की राजधानी है गुजरात की राजधानी गांधी नगर है आप सभी को ध्यान भी होगा गांधी नगर नेक्स्ट कुष्चन निम्नलिखित में से किस रज्य समोह में लोह अयसका सरवादिक निक्षेप पाया जाता है लोह अयसक आपके सामने सारी दिए हुए हैं देखो अभी रुको मैं सारे आपको शो कर देती हूं अब सभी को सब options शो हो पा रहे होंगा यहोप चलिए तो आप बताइए जल्दी से तो लोह एस का जो निक्षेप है वो जार झारखंड्ड और ओडिसा में जारखंड और ओडिसा में सरवाधिक पाया जाता है तोा सपक्तिन नमबर और औप्षेप को आया हुआ है पनी आमी वाली बुक है उसके इंदर भी आपको मिल जाएंगे तो हाँ एक बात और अगर किसी के पास बुक नहीं है भी तो वो बुक ले सकते हैं एमेजोन और फिलिपकर्ट से ओर्डर करके तो बुक का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है अब कुछ स्टूरेंट्स के बार-बार फोन आते रहते हैं कि मैं बुक नहीं मिल पा रही है उसका र आतर आपको प्रैक्टिस सेट वाली है वह 202 रुपए में और जो फूल स्लेबस बुक बुक है वो ओनली 2030 रुपए पर है जल्दी से बता दीजिए तो यह गुजरात में कहां पर है दोस्तों गुजरात में नेक्स्ट क्रिश्चन पर चलते हैं जेल में अंशन करते हुए किस स्वतंतरता संग्राम सैनानी की मृत्यू हो गई थी तो वो थे जतिन दास जी यहां पर आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नमबर एक नेक्स्ट क्रिश्चन पर चल रहे हैं क्रिश्चन सामने आ चुका है आपके भारत का सबसे अधिक उपजाओ शेत्र कौन सा है तो भारत का सरवादिक उपजाओ शेत्र जो है ऑप्शन आपके सामने हैं हिमाल्य शेत्र है कौन सा शेत्र है हिमाल्य शे होता है अमावश्या के दिन कब होता है अमावश्या के दिन और आपको कॉमेंट बोक्स में जवाब देना है कि चंद्र ग्रहन कब होता है चंद्र ग्रहन कब होता है यह आप जवाब देंगे साथियों ठीक है कॉमेंट बोक्स में बताएंगे नेक्स्ट क्यूश्चन पे चल कि छेत्र के लिए विशेस योगदान सुरुप दिया जाता है तो फर्स्ट जो ऑप्शन आपका सही हो जाएगा ठीक है कुछ जो है वह बार-बार एक्जाम में आए हुए हैं और आगे भी पूछे जाएंगे क्योंकि वह हैं ही इतने इंपोर्टन क्यूशन चलो देखते हैं नेक्स्ट क्यूशन उपनिश्दो को कहा जाता है उपनिश्दो को क्या कहा जाता है वह आपको बताना है तो इसको हम वेदान्त कहते हैं क्या कहते हैं सात्यों वेदान्त कहते हैं सबको दिख रहा है ना एक बार बता दें नेक्स्ट क शेखर आजाद शहीद हो गए थे चंद्र शेखर आजाद जो की बहुत बड़े करांतिकारी रहे हैं और भारत में की आजादी में का विशेश योगदान रहा है पुलिस की दौरा जो मुठ वेड़ हुई थी उसमें सहीद हो गए थे आपको वो स्थान बताना है ठीक है फिस प्रियाग राज है ऐसा मानते हैं कि पहले इसका नाम प्रियाग राज ही था और फिर चेंज करके इलाबाद रख दिया गया था लेकिन अब जो है इसका नाम वापस प्रियाग राज रख दिया गया है और जो हमारी शहीद चंद्र शेखर आजाद है ये पुलिस मुठ भी तिये जो प्रियागराज है वहां पर तीन नदीयों का संगम बताते हैं कौन कौन सी मिलती है वह आपको कॉमेंट बोक्स मैं कॉमेंट करके बताना थे पहले बताइब हुआ है थीक आद को बताना वह थे ब्रम पुत्र संद्व और सतलज चिनार रावी और ऍसमीं जो सही जवाब है आपका वह तीन नंबर का रहे ब्रम पूत्र शंद्व और सतलज नदी जो है इनका समोहदबत से निकलता है डिक है क्यूस्टिन 12 आपके किस्टन नमर 13 बोस्टन टी पार्टी का संबंद किसे है यह आपका जो विश्व का जीके रहता है वहां से बनता है क्योंकि आर्मी के अंदर विश्व का जीकी कभी कुछ पॉश्ण आता है तो यह कुछ पॉश्ण हमने लिया है तो बोस्टन टी पार्टी का संबंद आपको बताना है तो यह जो इसका संबंद्ध है वो अमेरिकी ग्रहे युद्ध से रहता है तेन नमबर और आपका सही लग जाएगा ठीख है चलो नेक्स्त किस्टीन पहराटे हैं आपके सामने दिख रहे हैं आपको किस्टीन प्रार्थना समाज के संस्थापक कौन है देखो जैसे आर ये समाज हुआ और प्रार्थना समाज हुआ इनके संस्थापक जो है वो पूछे जाते हैं मैं यहाँ पर आपको बताऊंगे प्राथना समाज की संस्थापक कौन है और आपको comment box में comment करके मुझे ये भी बताना है कि आर ये समाज की संस्थापक कौन है आर ये समाज की संस्थापक बताईए कौन है तो option आपके सामने यहाँ पर प्राथना समाज वालो जो संस्थापक है वो कौन है वो आपको बताने हैं सबसे पहले तो option वापके सामने दिये हैं राना डे शीवा जी महराज आत्मा राम पांडूरंग या स्वामी दयानंद सरस्वती तो प्रास्ना समाझ के संथापक आत्मा राम पांडूरंग रहे हैं तीन नंबर option जो होगा आपका correct होगा सा कार्यकाल के दोरान सती निशेद अधीनियम 1829 पारित हुआ था ठीक है एक क्रिश्चन मैंने थोड़े दिन पहले करवाया था मैंने आपको पूछा था कि जो सती प्रथा है जो सती प्रथा है वो किसके प्रियासों से उस पर रोक लगाई गई तो उसका आंसर था वहां पर र राजा राम मोहन राय यह क्यूश्चन बहुत बार रिपीट हो चुका है तो आपको यह भी आना चाहिए ठीक है तो राजा राम मोहन राय कब लगाई गई तो 1839 में क्या थी सती प्रथा जब किसी पुरुष की मृत्य हो जाती थी तो उसकी जो पत्नी होती थी वो भी अग प्रथा थी तो फिर रोक लगा दी गई 1839 में किसके प्रयास से राजा राम मोहन राय के प्रयास से और किसने लगाई तो वह यहां पर आपके पास ऑप्शन्स हैं यह आपको बताना है साथियों लोर्ड वीलियम बेंटिंग रलोजी केनिंग करजन लोर्ड वीलियम बेंट जो है इसका राइट आंसर होगा ओप्शन नमबर एक आपका लग जाएगा ठीक है 15 किसचन जी के कंप्लीट हो चुके हैं एक बार कमेंट करके बताओ जी के में कितने क्विश्चन सही हुए जी के में जी के ऐसा जो होता है उसमें कुश्चन बाहर से भी आ सकते हैं कई वा पानों कि जी के में जब 15 किस्चन आपके आते हैं तो आपको 12-13 किस्चन तो राइट करने ही हैं 12-13 करने हैं मैंट कॉंसेप्ट पे डिपेंड होती है सारी मैं में कुछ भी गलत नहीं होना चाहिए और साइंस में एक आद क्विश्चन से जादा गलत बिल्कुल भी नहीं ह होना चाहिए साथियों वरना आपको खतरा हो जाएगा रीजनिंग में तो गलत होने की संभावना ही नहीं है और रीजनिंग बहुत इजी हैं जी के में मान सकते हैं कि कुछ एक दू किस्चन नहीं आए तो बारा तेरा का टार्गेट तो हमको फिर भी दखना ही होगा ठीक ह सो सो नंबर भी जिन स्टूडेंट्स के हैं उनकी तयारी भी शांधार है तो अपमी तयारी को बहतर बनाओ समन्य विज्ञान यहां पर स्टार्ट हो चुकिए देख रहे होंगे आप तो पहला किस्चन आपके सामने आ चुका है साथियों पदार्थ की चतूर्थ अवस्थ है पदार्थ की चतूर्थ अवस्था ठोस तरल प्लाज्मा या गैस तो पदार्थ की चतूर्थ अवस्था आपको पता है प्लाज्मा है ठीक है क्या है प्लाज्मा पांच वी अवस्था की बात की जाए तो बोस आइंस्टिन कंडंसेट ठीक है बोस आइंस्टिन आएगा वायू है एक वायू क्या हूआ योगिक तत्व थूं तो यहाँ पर आपका तीन नंबर ऑप्शन जो है वह राइट हो जाएगा नेक्स्ट क्यूस्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् राइट हो जाएगा सबको दिख रहा है कि स्क्रीन एक बार बताएं ठीक है तो पहला ओप्शन यहाप आपका राइट होगा नेक्स्ट क्यूस्टिन पर चलते हैं निम्न में से कौन सबसे कम आगे क्या दिया है इसमें गवार देखते हैं यहाँ पर थो टाइप नहीं हुआ है तो निम्न में से कौन सबसे कम उर्जावान है यहाँ पर लिखो उर्जावान है लिख लिया अब देखो अब बताओ इसका आंसर जर्व ठोस प्लाजमा या गैस जल्दी बताएं सबसे कम उर्जावान कौन होगा ठोस होगा बी आप्शन आपका राइट लग जाएगा ठीक है नेक्स्ट क्यूशन पर चलते हैं क्यूशन नमबर 20 बर्फ के दो टुकडों को आपस में दबाने पर टुकडे आपस में चिपक जाते हैं क्योंकि अभी बचपन में प्रियोग किया भी होगा आपने की बर्फ के दो टुकडों को दबाया होगा जोड से आपने देखा होगा कि दोनों टुकडे आपस में चिपक जाते हैं क्यों चिपकते हैं वो आपको बताना है ठीक है जो दाब होता है ना दाब जब हम अधिक करते हैं दाब किसी चीज पे अधिक लगाते हैं तो बर्फ जो है बर्फ का गल्लांक क्या हो जाता है घट जाता है गल्लांक क्या हो जाता है कम हो जाता है और इस वज़य से दोनों टुकडे जो हैं वो आपस में चिपक जाते हैं दाब अधिक होने से बर्फ का गलनांक कम हो जाता है और इस वज़े से जो टुकड़े हैं वो आपस में चिपक जाते हैं बी ओप्षन से ही लग गया यहां पर नेक्स्ट क्यूश्चन पर चलेंगे 21 तापमान के समान रूप से बढ़ने पर निम लिखित में से कौन सी वस्तु अधिक फैलती है तापमान को जब आप बढ़ाओगे समान रूप से तो कौन सी वस्तु सबसे अधिक फैलेगी वो आपको बताना है तो gas के जो अनु है पहले ही दूर-दूर होते हैं और वो बहुत अधिक फैलेगी तीन नमबर ओप्शन लग गया नेक्स्ट क्विश्चन निम लिखित में से कौन सा मिश्रण नहीं है मिश्रण नहीं है वो पूछा है तो चीनी मिश्रण होती है मिश्रण नहीं होता है तो तीन नमबर ओप्शन यहां पर लग जाएगा देखो मैंने वैसे बुक में बताया हुआ है यह टोपिक वाइस जो अपनी फूल स्लेबर स्बुक है उसमें के क्रिस्टल यह अपर रूप इन में 3 होते हैं मुख्य रूप से कौन कौन से होते हैं बताएं तो इसमें एक तो होता है आपका हीरा जो भी नाम आया हीरा इसके लावा होता है ग्रेफाइट ग्रेफाइट और तीसरा होता है फुल रिन थीक है अगर सरवाधिक कठोर पदार्थ की बात करें सरवाधिक कठोर पदार्थ तो हीरा और यहां पूछा जाता है कि ग्रेफाइट जो है उसकी प्रकरती है विद्यूत का सूचालक है अर्धचालक है क्या है तो ग्रेफाइट जो होता है इसमें मुक्त इलेक्टरोन पाए जाते हैं मुक्त इलेक्ट्रोन इसमें पाए जाते हैं इसकारण ग्रेफाइट की प्रकर्दी जो होती है वो सूचालक की होती है और ये विद्यूत का सूचालक होता है ठीक है यहां पे रहते हैं किस्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट विग्यानिक ने प्रस्तावित किया मतलब जो प्रतीक हैं जैसे कैल्शियम को हम सी यह लिखते हैं तो इस तरह से प्रतीक जो हैं वो किस विग्यानिक ने दिये तो एक विग्यानिक थे जे जे बर्जिलियस क्या नाम था जे जे बर्जिलियस इन्होंने प्रतीक के बारे में बताया था कि इनको ऐसे लिख सकते हैं ततुओं को ठीक है तो 23 नमबर क्याटन जो है आपका लग ग जया नेक्स्ट क्यूस्टन है पदार्थ का gays से द्रव अवस्था में बदलना कहलाता है صुप्योस पर ग्देश ट्रव किस्चन नमबर 25 दाब बढ़ाने पर द्रवों के द्रवणांक पर क्या प्रभाव पढ़ता है बताएं होपसंत आपकी स्वामने है 25 नमबर किस्चन प्रवर्तिनी रहता है यह द्रव की प्रकरती पर निर्भर करता है बढ़ता है या न्यून रहता है दाब बढ़ाने पर देखो सातियों दाब जब बढ़ाया जाता है किसी द्रव का तो जो उसका द्रवनांक है वो कम या ज्यादा होना जो द्रव की प्रकरती है ना कि द्रव जो है वो किस नेचर का है उसपर डिपेंड करता है तो यहां पर second number option आपका सही लग जाएगा ठीक कमपनायां बढ़ जाता है अनू भारी हो जाते हैं अनू हलके हो जाते हैं या उर्जा जो है अनू की घट जाती है यह आपको बताना है जल्दी से तो देखो जब किसी वस्तू को साथियों की कोई वस्तू है और इसको उश्मा दी जाती है मानों इसको क्या कर रहे हैं गरम कर कंपन का आयाम जो है बढ़ जाता है और अधिक कंपन करते हैं तो यहाँ पर यह फर्स्ट ऑप्शन है वह आपका राइट हो जाएगा ठीक है नेक्स्ट कुष्टन पर चलते हैं 27 हवा में अधिक मातरा में हैं सबको बता है बच्चे बच्चे को पता है नाइट्रोजन गैस जो है वह सरवाधिक मातरा में पाई जाती है हुआ में कितने प्रतीशत पाई जाती है यह आप KOMENT BOX में मुझे कौमें परताए कर सों के LECT 1 यह जल्दी बताएंगे प्लाजमा अवस्था में एकन होते हैं प्लाजमा अवस्था में किस प्रकार होते हैं विवस्थे होते हैं आपको बताने हैं अधिक उर्जा वाले अधिक उतेजित होते हैं उदासीन हो जाते हैं आयन होते हैं या वह दो वह तीन दोनों सही रहेंगे आपको बताना है जल्दी से दिख रहा है क्या स्क्रीन पर सभी को इस बार हाँ ठीक है बताएं जल्दी से प्लाजमा अवस्था में कर्ण जो है वह अधिक उर्जा वाले और अधिक उतेजित या निके एक्साइटेड स्टेट में होते हैं ठीक है क्यूशन नंबर 29 आपके सामने आ चुका है साथियों सभी जवाब देते चाहें तो दोई क्यूशन बचे हैं तारों में प्लाजमा बनता है तारों में प्लाजमा जल्दी ब बचे से तारों में क्या बनता है प्लाजमा बनता है सेकेंड नंबर ओप्शन आपका सही लग जाएगा साथियों नेक्स्ट कुश्चन पर चलते हैं लास्ट कुश्चन आज का अमारा क्वाथनांक की समस्टी परिघटना जिसमें समस्टी के कण परिवर्थित होते हैं तो ये द्रव अवस्था से वऄस्था में परिवर्थित होते द्रव से वऄस्था में तो इस जो लेक्चर रहा पूरा आपका टैस्ट था इस टैस्ट में कुछ rec किस्टन तो हर्ड लेवल के लिए गएंगुत उठाइब लेवल के इसलिए हैं और नहीं मुझे लेने और जो मैंन तयारी है आपकी वो तो आपकी साथ साथ चली रही है ठीक है अगर आपको classes पसंद आती है तो like में कमी नहीं आनी चाहिए class को like जरूर करना है यह जो thumbs up वाला button ऐसे दिया हुआ है इसको click जरूर करना है और ज्यादा से ज्यादा आपके साथियों को जोड़ना है ताकि हम आपकी regular classes लेके आएं और हाँ आपके लिए एक नई classes भी आपकी demand पर start की गई है आपको पता ही है maths और reasoning की class सीमा मैम लेते हैं सीमा बंसल मैम जो है वो शाम को साथ बज़े शाम को साथ बज़े जो है आपकी maths और reasoning की class चलती है तीन दिन maths होती है जिसमें तीन दिन reasoning रहती है और फिर संदे को तो आपका बड़ा जो महा टेस्ट होता है वो करवाए ही जाता है उसके बाद में एक नए मैम की entry होने वाली है यहाँ पे तो जो अनीता सांगवान मैम है क्या नाम है उनका अनीता सांगवान मैम है साथियों तो अनीता सांगवान मैम की class आपकी regular आएगी अपसे कब आएगी time मैं भी बता देती हूँ वो class आएगी आपकी साड़े साथ बजे साथ बजे सीमा मैम की class उसके जश्ट बाद में अनीता सांगवान मैम की class आएगी साड़े साथ बजे वो class आपकी रहेगी topic wide science की कौन से class रहेगी topic wide science की class रहेगी साथियों आपकी और जैसे जैसे मुझे टाइम मिलेगा मैं भी आपके लिए एक एक करके सारे टोपिक साइंस के जो है वो जो में नोट सीरीज वाली क्लासेश चल रही है उसमें मैं कवर करवा दूँगी और जल्द ही जीके की भी टोपिक वाइस लगाएंगे अगर अच्छा रिस्पॉन्स रहा तो अभी साइंस की क्लास लेनी है आपको साड़े साथ बज़े और सीमा मैं की मैट्स रीजनिंग क्लास साथ बज़े चल रही है वो क्लासेश लेनी है अगर कोई दिक्कत आपको होती आपको पूरी तरह से ठीक है एक बार जैहिंद बोल दें तो क्लास का समापन करते हैं जैहिंद साथियों बाई